समाजादी पार्टी के रास्टिय द्धेक्ष और यूपी के पूर मुख्मंत्री अखलेश आदों ने सनिवार को ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमनी को लेकर प्रदेश सरकार पर जमकर हमला बोला उन्होंने कहा कि लख्णव में आज भाज़पा कि सीर्ष नित्रत ने जनता को गुमराह करने के अपनी कला का अच्छा प्रदरशन किया है भाजपा का यही चरित्र और आचरण है कि उसे करना कुछ नहीं है लेकिन जो उसने नहीं किया है उसका स्रे भी उसी को लेना है विकास के नाम पर जोटे आकड़े पेश करने में उनकों महारत हांसिल है यहां कैसी विड़ंबना है कि बिना कुछ किये प्रधानमंत्री जी द्वारा मुख्यमंत्री जी की प्रसंचा की जाती है और प्रधान मंत्री जी द्वारा मुख्मंत्री को बधाई दी जाती है जनता इससे हत्प्रद है कि उनके हितों में कुछ नहीं किया गया तब भी एक दूसरे की तारीफे की जा रही है प्रधान मंत्री नरिंद मोदी ने लखनओ के विकास कारों का बड़ा सुंदर हवाई खाका कीचा लेकिन यह बताने में उन्हें को संकोच हुआ कि समाजादी सरकार की समय में ही प्रदेश में विकास को गती मिली राजधानी का सौंदरी करण हुआ लखनओ आगरा एक्स्परस वे जैसी सांदार 302 किलोमेटर की सड़क बनी जिस पर वायुसेना की विमान भी उतरे हैं वोम्ती रिवर फ्रेंट जिनेशर मिस्फ पार्क बने बेतर होता लखनओ में मेटरो की चर्चा के साथ यह भी बता देते कि इसकी सिरुवात किसने की बासपास आसन में तो स्वास तिच्छा कानून विवस्था हर छेतर में हालत बत्तर हुए हैं किसानों की आद्मत्या और बेकारी के कारण विवानों की हताशा भी भाजपा सरकार की देन है इसके बाद बाहर से कुनी निवेश और स्मार्ट सिटी की बातें सिर्फ अच्छा प्रहसन हो सकती है जनता यह जान चुकी है कि जुबानी खर्च से विकास नहीं होता 22 साल सत्ता में रहने के बावजूद गुजरात में ना तो एफ्रस्वे जैसी सड़क बनी और ना ही समाजादी सरकार की तरह 18 लाख लेटाप बच पाएं और ना ही किसानों को फसल बीमा की सुविधा मिल सकी इसी के साथ मेट्रो रेल की विवस्था भी नहीं दी जा सकी समाजादी सरकार ने गरीबों को जो लोहिया आवास 3.5 लाख रुपए में निशुलक दिये उसमें एलीडी बल, पंखे और सौर उरजार की सुविधाय उपलद है भाजपा तो उसमें भी लाबार्तियों से वसूली कर रही है 55 लाख महिलाओं को समाजादी पेंसन का लाब दिया गया इसे भाजपा ने सत्ता में आते ही उनसे च्छीन लिया किसानों, गरीबों, महिलाओं और युवाओं की बात करने वाले भाजपाई प्रधान मंत्री अपने कारेकाल का रिकार्ड भी देख ले देश की सारी संपनता एक फीजदी घरों में कैद है गरीब और गरीब हैं पूंजी घरानों के सौकुन माफ है सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं